स्वागत है आपका देवभूमि समाचार में, मैं हूं आपके साथ जूही सिंह और सीधे चलते देहरादून जहां सीएम पुष्कर सिंह धामी लाइव है।
प्रदेश की मातृशक्ति के उत्थान के लिए, उनकी सुरक्षा के लिए, उनके सशक्तिकरण के लिए संकल्पित होकर कि हमारा संकल्प है। और आप सब जानते हैं जब कोई संकल्प होता है तो संकल्प में कोई विकल्प नहीं होता है, और ये संकल्प विकल्प रहित है कि हमें हमारी मातृशक्ति के, हमारी माताओं के, बहनों के उत्थान के लिए हर वो काम करना है जो उत्थान की ओर उनको ले जाएगा। जैसा गणेश जोशी जी ने अभी बहुत विस्तार से इसके बारे में आप सबके सामने बताया, हमने शिक्षा से लेकर स्वास्थ्य तक, उद्यमिता और नौकरियों में तक में प्रदेश की जो हमारी महिलाएं हैं उनकी भागीदारी अधिक से अधिक हो, उसके लिए हम विधानसभा में विधेयक लेकर आए। आप सबको पता है क्योंकि रक्षाबंधन का पर्व है, इसलिए मैं जरूर आप सबको केवल स्मरण दिलाने के लिए कि उस समय हमारे सामने एक बड़ी मुश्किल खड़ी हो गई थी जब हमारा तीस प्रतिशत का आरक्षण रुक गया था, और उसके लिए हमने हर संभव प्रयास किया और हमने जो पैरवी करी उस पैरवी में कहा कि यहाँ हमारी माताओं को, हमारी बहनों को किस प्रकार की परेशानियों से गुजरना पड़ता है, उनके जीवन में कितने प्रकार की चुनौतियां हैं, वो सामान्य से ज्यादा चुनौतियां उनके जीवन में होती हैं, इसलिए उनको आरक्षण मिलना चाहिए। इसलिए उत्तराखंड के अंदर तीस प्रतिशत का क्षैतिज आरक्षण आज सभी नौकरियों में सुनिश्चित हो गया है। आज के दिन मैं अपनी सभी बहनों से कि आज हम केवल रक्षाबंधन पर्व मनाने के लिए ही नहीं, सशक्त बहना उत्सव योजना और मुख्यमंत्री महिला स्वयं सहायता समूह सशक्तिकरण योजना के माध्यम से जो महिलाओं की सशक्तिकरण की जो यात्रा है उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। और हमने लक्ष्य लिया है कि डेढ़ लाख जो हमारी बहनें हैं उनको हम लखपति दीदी बनाएंगे।
हम उससे आगे जा रहे हैं।
और ये लक्ष्य जब हमने लिया था तो हमको लगता था कि ये लक्ष्य बड़ा लक्ष्य है, लेकिन जैसा गणेश जोशी जी कह रहे हैं और आप सब लोग जिस कौशल से काम कर रहे हैं, जिस मेहनत से, जिस लगन से आप लोग काम कर रहे हैं, सच में आपने लक्ष्य बहुत पीछे छोड़ दिया है। और मैं बताऊं तो मैंने नवंबर के महीने से, तीस नवंबर से मैंने प्रत्येक जिले में जाकर सभी जिलों में, तेरह के तेरह जिलों में अपनी जो बहनें हैं, महिला <clears throat> महिलाओं के बीच में जाकर मातृशक्ति बंधन के जो कार्यक्रम हमने आयोजित किए थे, मैं सभी जनपदों में गया और मुझे शुरू में लगता था नैनीताल जनपद से जब कार्यक्रम शुरू हुआ तो कितने हजारों की संख्या में, मुझे लगता है कि चालीस हजार के आसपास की संख्या थी। और मैंने उत्तराखंड के अंदर महिलाओं का कोई इस प्रकार का कार्यक्रम, कोई बड़ा आंदोलन हुआ हो, कोई हुआ हो उसमें अलग बात है आना, कोई रैली हो रही हो उसमें आना अलग बात है, लेकिन मातृशक्ति बंधन के इस उत्सव के कार्यक्रम में इतनी बड़ी संख्या मैंने पहली बार देखी। और मुझे लगा कि नैनीताल जनपद का कार्यक्रम सबसे बड़ा कार्यक्रम है और अब लगता है कि जितने भी कार्यक्रम होंगे इतने बड़े कार्यक्रम नहीं होंगे। लेकिन उसके बाद मैं जिस जनपद में गया उस जनपद में मुझे अपनी बहनों का, अपनी मातृशक्ति का सैलाब दिखा। और सैलाब के साथ साथ एक चीज और दिखाई दी कि हर जनपद में एक से बढ़कर एक उत्पाद हमारी बहनों ने बनाए हैं। और इतने अच्छे उत्पाद, पहले तो मैं कुछ जगह पर सोचता था, मैंने पिछले साल जब सशक्त बहना मुख्यमंत्री सशक्त बहना उत्सव योजना जिस दिन हम प्रारंभ कर रहे थे तो राधिका जी भी थी हमारे साथ, गणेश जोशी जी भी थे, तो उस दिन मैं कह रहा था कि ये मल्टीनेशनल कंपनियों को कुछ एक हमारे बहनों के बनाए हुए जो उत्पाद हैं वो उन मल्टीनेशनल कंपनियों को भी फेल करते हैं, उनसे भी अच्छा बनाते हैं। लेकिन पूरे प्रदेश में जाने के बाद मैं कह सकता हूं कि हर एक जनपद में हमारी बहनें, उनके अंदर इतना स्किल्ड है, इतनी इतनी उनके अंदर उद्यमिता है, इतना कौशल है कि हर स्थान पर उन्होंने मतलब शानदार मल्टीनेशनल कंपनियों से बहुत ज्यादा अच्छा काम किया है।
तो रक्षाबंधन के अवसर पर कार्यक्रम का आयोजन किया गया था देहरादून में और सीएम धामी को भी आप लाइव सुन रहे थे। वहीं रुक करते अगली खबर की ओर। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी की पुण्यतिथि पर उन्हें याद किया। मुख्यमंत्री आवास में अटल के चित्र पर श्रद्धा सुमन अर्पित कर श्रद्धांजलि दी। तो अटल बिहारी वाजपेयी की पुण्यतिथि और ऐसे में सीएम धामी ने उन्हें श्रद्धांजलि दी है। तो देहरादून से ये जानकारी, अटल बिहारी वाजपेयी की पुण्यतिथि पर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी उन्हें श्रद्धांजलि देते हुए सीएम आवास पर उन्हें उनके तस्वीर पर श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए नजर आ रहे हैं।
और खबरों में बढ़ते आगे केदारनाथ से खबर सामने आ रही है। केदारनाथ पैदल मार्ग हुआ दुरुस्त, पंद्रह दिन बाद पैदल आवाजाही कर पहुंचे तीर्थयात्री। तो पंद्रह दिन बाद पैदल आवाजाही कर पहुंचे तीर्थयात्री, तीर्थयात्रियों ने जताया सीएम धामी का आभार। तो केदारनाथ से ये जानकारी, केदारनाथ पैदल मार्ग दुरुस्त हो गया है और इसके लिए तीर्थयात्रियों ने सीएम धामी का आभार जताया। इकतीस जुलाई को आपदा के चलते मार्ग क्षतिग्रस्त हुआ था और ऐसे में अब जो है ये दुरुस्त हो चुका है, जिसके सहारे अब लोग अपनी यात्रा पूरी कर सकेंगे और इसको लेकर तीर्थयात्रियों ने मुख्यमंत्री का आभार जताया है। इकतीस जुलाई को आपदा के चलते ये मार्ग क्षतिग्रस्त हुआ था, जिसके लिए जो है सुरक्षा को देखते हुए सीएम धामी ने तीर्थयात्रियों की आवाजाही पर रोक भी लगा दी थी और एक बार फिर से जो है अब ये दुरुस्त हो गया है, जिसके बाद तीर्थयात्रियों ने सीएम धामी का आभार जताया था। पंद्रह दिन बाद पैदल आवाजाही कर अब तीर्थयात्री पहुंचे हैं, काफी खुशी देखने को मिल रही तीर्थयात्रियों के भीतर। और केदारनाथ से ये जानकारी, तो केदारनाथ पैदल मार्ग अब दुरुस्त हो गया है। पंद्रह दिनों बाद जो तीर्थयात्री है वो अब आवाजाही कर तीर्थयात्री पहुंच चुके हैं और ऐसे में इकतीस जुलाई को बता दें आपदा के चलते ये मार्ग क्षतिग्रस्त हुआ था और अब जब ये दुरुस्त हो गया है तो तीर्थयात्रियों में खुशी की लहर और इसको लेकर उन्होंने राज्य के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का आभार जताया है। तो लगातार हो रहे आपदाओं के मद्देनजर जो है समय समय से तीर्थयात्रियों के लिए गाइडलाइंस जारी किए जा रहे थे और अब पैदल मार्ग जो है वो दुरुस्त हो गया है। तो तीर्थयात्रियों ने इसके लिए सीएम धामी का आभार जताया। पंद्रह दिन बाद आवाजाही कर तीर्थयात्री पहुंचे और केदारनाथ पैदल मार्ग जो है वो दुरुस्त हो चुका है, जिसके लिए मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का आभार भी जताया। इकतीस जुलाई को आपदा के चलते ये मार्ग क्षतिग्रस्त हो गया था, जिसके बाद अब इसकी दुरुस्त होने की खबर जो है वो सामने आ रही है। आपको बता दें आपदा के बाद से लगातार सरकार जो है राहत बचाव कार्य में भी जुटी हुई थी, साथ ही साथ जो सड़क है उनको लेकर भी काम जारी था और ऐसे में अब पंद्रह दिनों के बाद जो है तीर्थयात्री आवाजाही कर पहुंचे और ऐसे में उनके बीच खुशी। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ अभय कैंतुरा हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ गए। अभय, केदारनाथ पैदल मार्ग जो है अब दुरुस्त हो चुका है, पंद्रह दिनों के बाद जो यात्री पहुंचे हैं उनके बीच कैसी हलचल, कितनी खुशी, कितना उत्साह देखा जा रहा है?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि पंद्रह दिनों के अथक प्रयासों के बाद दो सौ साठ मजदूरों की कड़ी मेहनत रंग लाई है और केदारनाथ धाम का जो पैदल मार्ग था वह भी यात्रियों के लिए यहाँ पर खुल चुका है।
हम्म
यात्रियों का जो मार्ग खुलने के बाद जो यात्रियों का पहला जत्था था उसमें कुछ श्रद्धालु यहाँ पर पहुंचे थे, जिन्होंने पैदल मार्ग के बाद केदारनाथ धाम पहुंचने पर राज्य सरकार का आभार प्रकट किया और खुशी जाहिर की कि इतने दिनों के बाद उनकी यात्रा सफल यहाँ पर हो पाई है। क्योंकि इकतीस जुलाई की रात जो भारी बारिश उस केदार घाटी में हुई थी, उसके चलते कह सकते हैं कि केदारनाथ धाम का जो मार्ग था वो उन्नीस जगह पर ऐसी जगहों पर अवरुद्ध वहां पर हुआ था, जिसके चलते पैदल यात्रा को रोक दिया गया था।
जी
और उसके बाद से जिस प्रकार से वहां पर रेस्क्यू अभियान चलाया गया, पंद्रह हजार से ज्यादा श्रद्धालुओं को रेस्क्यू करने का काम केदार घाटी में किया गया था। और फिर उसके बाद ये कह सकते हैं कि लगातार प्रयास सरकार की तरफ से यहाँ पर किए गए थे और जो राहत बचाव टीमें थी या जो जिला प्रशासन टीमें थी उनको साफ तौर पर निर्देश यहाँ पर मुख्यमंत्री की तरफ से दे दिए गए थे कि जल्द से जल्द यात्रा मार्ग को सुचारू करने का काम यहाँ पर किया जाए। तो ये कहा जा सकता है कि अभी पंद्रह दिनों के बाद जो यात्रा मार्ग था वो पूरी तरह से यहाँ पर सुचारू हो चुका है और अब प्रयास यही है कि जो थोड़ी बहुत जो और बाधाएं वहां पर बची है उन बाधाओं को भी दूर किया जा सके, जो केदारनाथ धाम की जो यात्रा है उसे पूर्ण रूप से सुचारू किया जा सके। इससे पहले कह सकते हैं कि जब पैदल मार्ग नहीं चल पा रहा था तो सिर्फ हेली सेवाओं के माध्यम से ही केदारनाथ धाम के दर्शन वहां पर श्रद्धालु कर पा रहे थे, लेकिन अब पैदल रास्ता तैयार हो चुका है और श्रद्धालुओं ने खुशी जाहिर की है। जो पैदल रास्ते से जो श्रद्धालु केदारनाथ धाम ऊपर पहुंचे हैं उसमें उत्तर प्रदेश के कुछ श्रद्धालु हैं, गुजरात के कुछ श्रद्धालु हैं और मध्य प्रदेश के कुछ श्रद्धालु हैं। उन्होंने अपनी खुशी जाहिर की है, कहा है कि राज्य सरकार ने बहुत त्वरित गति से यहाँ पर काम किया है। जो उनके लिए रास्ते में जो सुविधाएं हैं उन सुविधाओं को बेहतर और बेहतर करने का काम किया जा सकता है। फिलहाल जो श्रद्धालु पहुंच रहे हैं उनके लिए हर वो सुविधा यहाँ पर उपलब्ध है, जिससे उनकी यात्रा सुगम और सरल यहाँ पर बनती हुई नजर आ रही है। तो खुशी श्रद्धालुओं की तरफ से जाहिर की गई है। ये कहा जा सकता है कि जो प्रयास वहां पर किए गए उस प्रयास, उस मेहनत का रंग अब केदारनाथ धाम में दिखने लगा और पैदल यात्रा भी शुरू हो चुकी है। जी
अब जिस तरीके से हम देखिए पंद्रह दिनों के पैदल यात्रियों के लिए पंद्रह दिनों के विराम के बाद जब ये खुला है तो कहीं ना कहीं हम देखें तो उत्साह जरूर यात्रियों के भीतर होता है। लेकिन आपने बताया कि उन्नीस जगह जो है क्षतिग्रस्त हुए, क्या सभी आ, सभी की मरम्मत कराई जा चुकी है या अभी भी काम जो है वो जारी है?
देखिए, फिलहाल ये कहा जा सकता है कि जो उन्नीस जगह पर जो रास्ता अवरुद्ध हुआ था उस रास्ते को यहाँ पर खोल दिया गया है। जहां पर पुस्ता गिर चुका था वहां पर दीवारें देने का काम वहां पर कर दिया गया है। ये कह सकते हैं कि रास्ता पैदल आवाजाही के लिए तो ठीक है, लेकिन निकट भविष्य के लिए उन रास्तों को और मजबूत करने का काम वहां पर किया जाएगा। और जो सीमेंट या जो दूसरे तरीके जिस तरीके से रास्ते को बनाया जाता है, रेलिंग लगाने का काम किया जाता है, उसको अब करने का काम वहां पर किया जाएगा। फिलहाल रास्ता कच्चा है, लेकिन पैदल आवाजाही के लिए रास्ता वहां पर सुगम कर दिया गया है। यानी केदारनाथ धाम की जो पैदल यात्रा अब सुचारू रूप से यहाँ पर चल सकती है, वहां पर आने जाने की कोई सुविधा नहीं। हाँ, जो संवेदनशील क्षेत्र अभी भी उस जगहों पर मौजूद है, क्योंकि उन्नीस जगहों पर जहां पर रास्ता अवरुद्ध हुआ था उन उन्नीस में से कम से कम लगभग बारह ऐसी जगह हैं जो ग्लेशियरों के नज़दीक ये आती है और वहां पर रास्ता कभी भी भारी बारिश के चलते अवरुद्ध वहां पर हो सकता है। तो इसलिए वहां पर एस डी आर एफ की टीमें और पुलिस की टीमें वहां पर तैनात कर दी गई है ताकि किसी भी प्रकार से श्रद्धालुओं को कोई परेशानी का सामना न करना पड़े और कोई आपात स्थिति होती है तो फिर वहां पर राहत बचाव के काम त्वरित गति से किया जा सके। लेकिन ये कहा जा सकता है कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के जो निर्देश थे उन निर्देशों पर जिला प्रशासन और एस डी आर एफ टीमों ने बेहतर काम वहां पर किया है और पंद्रह दिनों के भीतर जो केदारनाथ धाम की जो पैदल यात्रा थी उस यात्रा को रिकॉर्ड समय में सुचारू रूप करने का काम यहाँ पर प्रशासन की तरफ से किया गया है। जी
अभय, अगर हम बात करें वर्तमान के हालात की तो इसको मद्देनजर रखते हुए क्या गाइडलाइंस जारी किए जा रहे हैं जो पैदल यात्री आ रहे हैं जा रहे हैं उनके लिए?
प्रशासन की तरफ से साफ तौर पर कहा कि कभी भी क्षेत्र में अगर भारी बारिश होती है तो उस समय श्रद्धालुओं को यात्रा नहीं करने दी जाएगी। यात्रियों को स्वयं जागरूक तो यहाँ पर होना पड़ेगा, सावधान यहाँ पर होना पड़ेगा, क्योंकि जिस तरीके का केदारनाथ धाम का जो मार्ग है, पैदल मार्ग, ऐसे में अगर भारी बारिश उस जगह पर होती है तो खतरा सबसे ज्यादा बढ़ता है।
जी
इसलिए जब भी भारी बारिश वहां पर हो रही है, बारिश होने की संभावना होती है, तो यात्रा को कुछ देर के लिए स्थगित करने का काम वहां पर किया जाता है। लेकिन अब पंद्रह दिनों के बाद केदारनाथ धाम की जो यात्रा है वो सुचारू यहाँ पर हो चुकी है और हेली सेवाओं के साथ साथ केदारनाथ धाम के जो पैदल यात्रा है वो भी अब यहाँ पर निर्विघ्न रूप से चलना शुरू हो चुकी है। तो ये कह सकते हैं कि राहत के साथ सरकार, राज्य सरकार की तरफ से की जा सकती है और जो श्रद्धालु केदारनाथ धाम पहुंच रहे हैं और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी सरकार के द्वारा उपलब्ध की जा रही व्यवस्थाओं पर आभार प्रकट करने का काम करें, क्योंकि उनकी यात्रा को और सुगम और बेहतर बनाने का काम उनकी तरफ से किया जा रहा है। जी।
बिल्कुल अभय, बने रहे हमारे साथ, आगे भी आपका रुख करेंगे। और फिलहाल रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, फौरन हाजिर होते हैं। और ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। बढ़ते हैं खबरों की ओर। खबर देहरादून से है, जहां Hindenburg की नई रिपोर्ट आने के बाद से विपक्षी पार्टियां सेबी चीफ माधवी पुरी बुच के इस्तीफे और अडानी ग्रुप से जुड़े मामले में जे पी सी की मांग कर रहे हैं। अब इसी मामले को लेकर देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस आने वाली बाईस तारीख को देशव्यापी ईडी घेराव करेगी। आपको बता दें कि प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा ने बताया कि सरकारी पैसे से सरकारी संपत्तियों को खरीदने का एक क्रम चल चुका है। हमारे यहां हमारे संपत्तियों को कमजोर कर अडानी के द्वारा हमारी संपत्तियों को खरीदा जा रहा है। यह अब ज्यादा दिनों तक चलने वाला नहीं है।
तरीका है काम करने का। सरकारी पैसे से सरकारी संपत्तियां खरीदने का जो एक क्रम चल पड़ा है इस देश में, हमारे ही बैंक्स लोन दे रहे हैं, हमारी संपत्तियों को कमजोर करके उनको खरीदा जा रहा है अडानी के द्वारा। तो ये जो चल रहा है ये ज्यादा समय तक चलने वाला नहीं है। हमारी सरकार आएगी, हम इस सब चीज को उल्टा कर देंगे, पलटने का काम करेंगे। और जिस तरीके से सी बी आई और ई डी का बेजा इस्तेमाल भारतीय जनता पार्टी की सरकार विपक्ष के लिए कर रही है टूल के रूप में, उसका हम विरोध करेंगे। बाईस तारीख को राष्ट्रव्यापी आंदोलन है। हर राज्य में जहां जहां ई डी के दफ्तर हैं उन ई डी के दफ्तरों का घेराव किया जाएगा और आगे की रणनीति जल्द ही हम आप लोगों से खुलासा करेंगे।
और लगातार अभय हमारे साथ बने हुए हैं। अभय, जिस तरीके से हम देखें Hindenburg रिपोर्ट जो है लगातार इस पर सियासत गरमाई हुई है और अब जो है विपक्ष ने सेबी पर सवाल उठाए हैं, साथ ही साथ जो है ई डी के घेराव करने की भी खबर सामने आ रही है।
आगामी बाईस तारीख को पूरे देश भर में कांग्रेस पार्टी ई डी का घेराव करने जा रही है। देहरादून में कांग्रेस पार्टी प्रदेश अध्यक्ष करण मेहरा के नेतृत्व में जो ई डी का मुख्यालय वहां पर घेराव करेगी और केंद्र सरकार के खिलाफ अपना हल्ला बोलने का काम यहाँ पर करेगी। कांग्रेस का आरोप है कि जिस तरीके से Hindenburg की रिपोर्ट यहाँ पर हुई है उस पर साफ तौर पर सरकारी संपत्तियों को खरीदने का काम यहाँ पर हो रहा है, यानी जो सरकार के कभी नवरत्न हुआ करते थे उन नवरत्नों को यहाँ पर तोड़ने का काम सरकार की तरफ से किया जा रहा है, उनको कमजोर करने का काम सरकार की तरफ से किया जा रहा है। जिस तरीके से ई डी या सी बी आई का दुरुपयोग सत्ताधारी दल की तरफ से किया जा रहा है उसके खिलाफ कांग्रेस का ये हल्ला बोल है। बाईस तारीख को देहरादून में सभी कांग्रेस के नेता यहाँ पर मौजूद रहेंगे, पार्टी के कार्यकर्ता मौजूद रहेंगे और हजारों की संख्या में ई डी का जो कार्यालय है वहां पर घेराव करने का काम कांग्रेस की तरफ से किया जाएगा। क्योंकि Hindenburg की रिपोर्ट में जो चीजें सामने आई है उससे विपक्ष जनता को अब जागरूक करने का काम यहां पर कर रही है कि किस प्रकार से सत्ताधारी दल आ, सरकार के यानी जो आ, आम सरकार की जो संपत्ति है उसी संपत्ति को सरकारी पैसे से खरीदने का काम यहाँ पर कर रही है। जो चीजें जनहित की होनी चाहिए थी, जो जनहित के लाभ के लिए पहुंचाने का काम जो यहाँ पर कर रहे थे उनको कमजोर करने का काम सरकार की तरफ से किया जा रहा है। तो ये समझा जा सकता है कि अब विपक्ष आक्रामक रुख यहाँ पर अपनाए हुए है और आगामी दिनों में उसी रुख के चलते वो बाईस तारीख को ई डी का घेराव यहाँ पर करेगी, क्योंकि सेबी या फिर दूसरे चाहे ई डी हो सी बी आई हो, जिस प्रकार से उसका इस्तेमाल यहाँ पर हो रहा है, ऐसे में सीधे तौर पर विपक्ष अब चुप बैठने वाला नहीं है और केंद्र सरकार के खिलाफ लगातार हल्ला बोलने का काम यहाँ पर करेगा। जी
जी, जिस तरीके से हम बात करें अब जब आंदोलन और विरोध की बात खबर सामने आ रही है, ऐसे में अगर हम देखें तो प्रदेश के कौन कौन से कांग्रेस के बड़े नेता इस दौरान शामिल होंगे?
देखिए, कांग्रेस कांग्रेस के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं करण मेहरा, उनकी अगुवाई में ये घेराव यहाँ पर होगा। पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत इस घेराव में मौजूद यहाँ पर रहेंगे।
हम्म
जो पूर्व प्रदेश अध्यक्ष हैं प्रीतम सिंह वो यहाँ पर मौजूद रहेंगे, यशपाल आर्य यहाँ पर मौजूद रहेंगे और पार्टी के जो विधायक हैं वो यहाँ पर इस घेराव में मौजूद रहेंगे। उनके साथ प्रदेश पदाधिकारी और सैकड़ों हजारों की संख्या में जो कार्यकर्ता है वो भी यहाँ पर मौजूद रहेंगे। कांग्रेस का सीधे तौर पर आरोप यही है कि सत्ताधारी दल की तरफ से विपक्ष के नेताओं को कुचलने का काम यहाँ पर किया जा रहा है, विपक्ष की जो आवाज है उसको दबाने का काम यहाँ पर किया जा रहा है और जो जनता को जागरूक करने का काम विपक्ष कर रहा है उस पर सत्ताधारी दल बौखला चुका है, इसीलिए इस तरीके के काम यहाँ पर कर रहा है।
बिल्कुल।
रिपोर्ट में जो चीजें सार्वजनिक हुई है उसके खिलाफ कांग्रेस पार्टी चुप नहीं बैठेगी, बल्कि जनता को और जागरूक करने का काम यहाँ पर करेगी। जी।
जी जी अभय, बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी साझा करने के लिए।
तो Hindenburg रिपोर्ट ने हंगामा खड़ा कर दिया और लगातार सत्ता पक्ष पर विपक्ष जो है पलटवार करने पर तुला हुआ है। और बढ़ते हैं आगे, कांग्रेस के राष्ट्रीय नेताओं के उत्तराखंड में दौरों पर भाजपा ने पलटवार किया। भाजपा की प्रदेश प्रवक्ता हनी पाठक ने कहा कि कांग्रेस के बड़े नेताओं को उत्तराखंड की याद तभी आती है जब प्रदेश में चुनाव या उपचुनाव होते हैं, क्योंकि आपदा की घड़ी में कांग्रेस का कोई भी नेता प्रदेश की मदद के लिए आगे नहीं आता है। लेकिन जैसे ही राजनीति पर सवाल आता है कांग्रेस के नेता उत्तराखंड की ओर चले आते हैं। भाजपा प्रदेश प्रवक्ता ने कहा कि प्रदेश की जनता कांग्रेस की सच्चाई को जानती है और कई बार, कई बार जो है कांग्रेस को इसका जवाब भी दे चुकी है। और रुख करते हैं अगली खबर की ओर। उत्तराखंड में भाजपा नेताओं की दिल्ली दौर पर कांग्रेस ने जहां नेतृत्व परिवर्तन होने की संभावना जताई थी, वहीं भाजपा ने कांग्रेस के आरोपों पर पलटवार करते हुए नेतृत्व परिवर्तन की बातों को पूरी तरह से रोक लगा दिया। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट ने कहा कि प्रदेश में किसी भी तरह से कोई नेतृत्व परिवर्तन नहीं होगा। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के नेतृत्व में सरकार बेहतर काम कर रही है और केंद्र का आशीर्वाद राज्य के साथ है। वहीं कांग्रेस पर तंज कसते हुए बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट ने कहा कि पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत जो चिंता जता रहे हैं, उन्हें पार्टी अपनी पार्टी की चिंता करनी चाहिए, ना कि बीजेपी की।
देखिए, उत्तराखंड के अंदर कोई नेतृत्व परिवर्तन नहीं होगा। मोदी जी के नेतृत्व दूसरी बार सरकार हमारी बनी है। हमारे पुष्कर सिंह धामी जी के नेतृत्व में हमने दोबारा राज्य के अंदर हमारी सरकार बनी है। तीसरी बार पुष्कर धामी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी उत्तराखंड सरकार बनेगी। हरीश रावत अपनी कुर्सी नहीं बचा पाए। आज उनके अंदर एक प्रकार से सत्ता की जो लोभता, सत्ता की जो भूख है, अपने दल को समझे, अपने दल के अंदर की चिंता करें, भारतीय जनता पार्टी की चिंता करने की उनको आवश्यकता।
और खबर देहरादून से है, जहां सीएम धामी की सरकार के कृषि मंत्री गणेश जोशी ने एक बार फिर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के कामों की तारीफ करते हुए कहा कि विभागों की समीक्षा उनके मुख्यालय में जाकर करना मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की कार्यकुशलता है, क्योंकि अधिकारियों से बातचीत करना और विकास के कार्यों की प्रगति रिपोर्ट जानने का सबसे बेहतर माध्यम विभाग का कार्यालय होता है। कैबिनेट मंत्री गणेश जोशी ने कहा कि आज प्रदेश में जगह जगह आपदा आई हुई है और मुख्यमंत्री धामी सबसे आगे चलकर उस आपदा की घड़ी में लोगों को धैर्य और भरोसा देने का काम कर रहे हैं कि सरकार उनके साथ खड़ी है।
ये एक अच्छा संकेत है।
मुख्यमंत्री जी समीक्षा ही नहीं कर रहे हैं। आपने देखा होगा कहीं अगर आपदा आती है, आपने देखा होगा कि ऐसी संवेदनशीलता आपको पहले देखने को नहीं मिली होगी। जब सिलक्यारा में आपदा आई, सब लोग दिवाली मना रहे थे और माननीय मुख्यमंत्री जी ग्राउंड जीरो पर थे। आज भी जहां जहां भी आपदा आती है, मुख्यमंत्री स्वयं मौके पर पहुंचते हैं, मंत्री मौके पर पहुंचते हैं, विधायक मौके पर पहुंचते हैं। इस बात का प्रतीक है कितनी, देखिए आपदा को कोई रोक नहीं सकता, लेकिन आपदा के बाद सरकार की क्या जिम्मेदारी है, ये धामी सरकार पूरी ईमानदारी से कर रही है।
और वहीं मौसम को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही, बारिश को लेकर मौसम विभाग ने जताई संभावना। मौसम विभाग ने फिर बारिश का अलर्ट किया जारी। टिहरी और बागेश्वर के लिए भारी बारिश का अलर्ट, बाकी जिलों के लिए भी येलो अलर्ट जारी किया गया। जनता से सावधानी बरतने की अपील की गई है। तो मौसम को लेकर यह जानकारी, बारिश को लेकर मौसम विभाग ने संभावना जताई, साथ ही साथ जनता से सावधानी बरतने की अपील की गई है। मौसम विभाग ने बारिश का फिर से अलर्ट जारी किया है। और बात करें तो टिहरी और बागेश्वर के लिए भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है, बाकी जिलों के लिए भी येलो अलर्ट जारी किया गया है। साथ ही इस दौरान जो है लोगों से सावधानी बरतने की अपील विभाग की ओर से की गई है। तो आपको बता दें मौसम विभाग की ओर से एक बार फिर से अलर्ट जारी किया गया है, भारी बारिश को लेकर यह अलर्ट। और देवभूमि समाचार में फिलहाल के लिए बस इतना ही। खबरों के लिए बने रहिए IndiaVoice के साथ।